आप सब जानते ही होंगे कि पानी का ना कोई रूप होता है और ना ही उसका कोई आकार होता है उसे जिस तरह ढ़ालना चाहो उस तरह ढ़ल जाता है लेकिन क्या आपने कभी सुना है पानी आपस में मिलता है लेकिन आपस में घुलता ना हो क्या हुआ? आप भी सुनकर हिरान होगे? पर ये सच है, हिंद मासागर और ब्रशांद मासागर का पानी आपस में मिलता तो है लेकिन आपस में घुलता नहीं है तो आईए, जानते हैं इसके बारे में हमारी दुनिया कहीं सारे चमतकारों से भरी हुई है एक ऐसा ही चमतकार हमें अलासका की खाडी में देखने को मिलता है जहाँ पर हिंदमासागर और प्रशांदमासागर आपस में मिलते जरूर है मगर उनका पानी आपस में खुलता नहीं है वैसे तो हिंदमासागर और प्रशांदमासागर का पानी सदियों से आपस में नहीं खुलता लेकिन इस बात की सबसे पहली तस्वीर जुलाई 2010 में सामने आई थी जब आई जेब केंट स्मित नाम के फुटोग्रफर ने इसकी तस्वीर इंटरनेट पर डाली उसके बाद से ही ये तस्वीर वाइरल हो गई उसके बाद से कहीं समुंदरी विज्ञानिक इस जगा पर जाच करने के लिए आए जाच में ये बाद सामने आई कि प्रशांदमासागर का अधिकतर पानी ग्लेशर के पिघल कर आता है इसकी वज़े से इसका रंग हलका नीला होता है और वहीं दूसरी तरफ हिंदमासागर के पानी में नमक होने की वज़े से इसका पानी ग्हरा नीला होता है कई विज्यानिकों का कहना है कि ग्लेशिर से पिगलने वाला पानी मीठा होता है और समुद्र का पानी खारा होता है जिसकी वज़े से जब दोनों महासागर आपस में मिलते हैं तब इनके बीच जाक की दिवार बन जाती हैं और अलग अलग डेंसिटी होने की वज़े से भी ये आपस में घुल नहीं पाते हैं वही कुछ लोग इसे चमतकर मानते हैं और कई लोग इसे रहसे को धार्मिक मानेताओं से जोड़ कर भी देखते हैं ER News Network के लिए भूमिका राठोर की रिपोर्ट